Hello guys, hello how are you. तो हम नेचुरल सिस्टम के बारे में पढ़ रहे थे। किताब जो मैं बोर्ड पे नहीं पढ़ा पा रहा हूँ क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है और आवाज़ साफ़ नहीं आ पाता है, तो मैंने सोचा कि कॉपी पे पढ़ाऊँगा। एंड uh, बहुत सारे बच्चों का जो डाउट था कि आ, सर जो मैथमेटिक्स पोर्शंस आता है इंटरव्यू में वो कैसे क्लियर करें। बहुत सारे जगह मेंटल एबिलिटी की क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इवन बहुत सारे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो मैं मेंटल एबिलिटी के सारे क्वेश्चंस जो भी आते हैं वो सारे क्वेश्चंस मैं इसमें कवर करूँगा। तो पहले मैंने अभी आ, रेशन रियल नंबर के बारे में बताया हूँ, ठीक है। तो रियल नंबर के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ, फिर भी मैं आपको अभी बता देता हूँ रियल नंबर के बारे में। सो रियल नंबर जो होते हैं, जो भी नंबर हम डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं उनको रियल नंबर कहते हैं। रियल नंबर के दो पार्ट आते हैं, एक रेशनल नंबर होता है, एक इरेशनल नंबर होता है। इरेशनल नंबर में क्या होता है कि कोई भी पार्ट जो डिसमल के बाद रिपीट ना हो उसको इरेशनल नंबर। देखो ये सब सारे पार्ट रिपीट नहीं हो रहे हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट आ रहे हैं, ठीक है। और रेशनल नंबर के अंदर पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा, Q is not equal to zero. तो इंटीजर्स जो भी होते हैं इनके दो पार्ट होते हैं, इंटीजर्स नॉन इंटीजर्स। जब इंटीजर्स उसको कहते हैं, इसका मतलब ये होता है जैसे इंटीजर्स के अंदर क्या आते हैं, जैसे मैं यहाँ पे लिखना भूल गया, माइनस <clears throat> नंबर से लेके प्लस नंबर तक, कोई सा भी माइनस से लेके प्लस तक का जो भी नंबर होगा, जैसे माइनस थ्री से लेके प्लस थ्री तक, ये सारे इंटीजर्स ही आएंगे, ठीक है। तो ये सारे इंटीजर्स है, जैसे अंडर रूट टू है तो ये भी इंटीजर्स है क्योंकि इसका आंसर टू आएगा। तो ये इंटीजर्स है, इस इंटीजर्स और ये नॉन इंटीजर्स हैं, इसमें भी क्या होता है कि ये नंबर रिपीट करते हैं, ठीक है। ये नॉन इंटीजर्स है जहाँ पे प्लस टू प्लस नाइन इस तरह का नंबर नहीं आएगा, पर दशमलव के बाद जो नंबर आएगा वो रिपीटेड नंबर आएगा। सो यहाँ पे होल नंबर आता है। होल नंबर इसके दो पार्ट होते हैं, एक होल नंबर होता है, एक निगेटिव इंटीजर्स होता है। तो यहाँ से क्या करते हैं हम, जितने भी निगेटिव इंटीजर्स हैं यहाँ से लेके ज़ीरो से पहले जितने भी निगेटिव इंटीजर्स हैं उसको सारा निगेटिव इंटीजर्स में डाल देते हैं, ठीक है। और जो होल नंबर होते हैं जो ज़ीरो के बाद के होते हैं वो सारे को इधर होल नंबर में डाल देते हैं। और <clears throat> होल नंबर के भी दो पार्ट होते हैं, ठीक है। जो होल नंबर के दो पार्ट होते हैं, तो ये तो ज़ीरो आ गया, ठीक है। और ज़ीरो के एक्सेप्ट जो होता है नेचुरल नंबर, वो उसको कहते हैं वन टू थ्री। सो ये पार्ट हो गया आपका। अब आते हैं इसके नेचुरल नंबर के। जो नेचुरल नंबर है हमारा, इसके भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। एक होता है वन प्राइम एंड कंपोजिट। यहाँ पे क्या हुआ कि जो नेचुरल नंबर है ना, ये वन टू थ्री, इसके भी पार्ट होते हैं जो हमने पहले पढ़ा है। इसके अंदर आता है one prime and composite. Prime number वो होते हैं, वन तो अलग हो गया नेचुरल नंबर, वन के बाद टू थ्री five seven six eight, ये सब क्या है, प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर का मतलब ये होता है जो एक से कटे बस एक ही फैक्टर हो, और अपने से कटे और एक से कटे। अनकम्पोजिट नंबर ये होता है जो एटलीस्ट तीन से कटे, जैसे अपने से भी कटे, दूसरे से भी और दूसरे से भी कटे, जैसे अपने से भी कट रहे हैं, वन से भी कट रहे हैं, अपने से भी कट रहे हैं और दूसरे नंबर से भी कट रहे हैं, तो वो सारे कंपोजिट नंबर होते हैं, ठीक है, कंपोजिट नंबर होते हैं। जब मैं लिख रहा था ये तो मेरा पेन जो है वो ख़त्म हो गया था। तो यूनिट डिजिट के बारे में पूछता है क्वेश्चन के अंदर, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, किस तरह का बड़ा सा नंबर दे देता है और बोलता है कि यूनिट डिजिट बताओ, ठीक है। तो यूनिट डिजिट में हम क्या करते हैं, जो भी लास्ट का यूनिट डिजिट होगा हमारा, ये लास्ट का, बस उसको ही मैं प्लस कर देंगे, ठीक है। जैसे इसको मैंने नाइन फाइव सिक्स को प्लस किया तो ट्वेंटी आ गया हमारा, ठीक है। अगर हमको मल्टीप्लिकेशंस करना होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे हम मल्टीप्लिकेशंस कर देंगे, लास्ट वाला जो भी नंबर होगा उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे जैसे मैंने टू थ्री फोर को लिया है, लास्ट में लिया है, टू इसके लास्ट में था, थ्री इसके लास्ट में, फोर इसके लास्ट में, इन तीनों को लेके मल्टीप्लाई किया और जो भी यूनिट डिजिट है इसका यूनिट डिजिट का आंसर आएगा फोर और इसका आएगा ज़ीरो, ठीक है। <clears throat> फिर अगर हम आते हैं, अब मान लो कि ऐसे नंबर होगा, इतना बड़ा नंबर होगा, इसका यूनिट डिजिट अगर पूछता है एग्ज़ाम में तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है। टू की पावर सेवन वन एट, तो इसके अंदर जो रूल होता है, रूल ऑफ साइक्लिसिटी यूज़ करते हैं जल्दी सॉल्व करने के लिए। रूल ऑफ साइक्लिसिटी क्या होती है, देखो इसको याद करने का तरीका, ये एक मोबाइल नंबर है, ठीक है। मोबाइल नंबर आप याद कर लो तो ज़ीरो वन फाइव सिक्स, ठीक है, ये चार नंबर का एक मोबाइल नंबर ये हो गया, एंड फोर नाइन, फिर ट्वेंटी थ्री सेवन एट, दो दो चार दो छः दो आठ दस, ये मोबाइल नंबर आपको याद करना है, ऐसे ही याद करना है, ठीक है, तभी आपको, नहीं तो अदरवाइज़ ये क्वेश्चन में खरा गड़बड़ा जाओगे। तो इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका ये है, ठीक है, कि जो ज़ीरो वन, इसको पंजा छक्का कह सकते हो, एंड जैसे आ, इसको कुछ भी बना लो कि जैसे इसको याद कर लेना कोई से भी तुमको तुमको लगे, ठीक है, फोर्टी नाइन एंड तेईस सेवेंटी सिक्स, इसको याद ऐसे ही कर लेना, ठीक है। Zero one five six four nine two three seven eight, इसमें कुछ भी तुम आइडिया बना सकते हो जब कि तुमको लग रहा है कि हाँ मैं इस तरह से कुछ भी आइडिया बना सकता हूँ, कोई याद करने का तरीका, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है साइक्लिसिटी के, जब ये दो चार नंबर होते हैं ज़ीरो वन फाइव सिक्स, तो देखो यहाँ पे एक सिंपल मैं निकालने की कोशिश करूँ, वन One two three, one two three four five six seven eight, ठीक है। तो ये जो दो नंबर है, ठीक है, एंड फाइव सिक्स, ठीक है, एंड यहाँ पे आ जाएगा फोर नाइन। तो यहाँ पे जो ट्रेन है ये आगे का इंजन, ठीक है, बीच की एसी बोगी, ठीक है, तो ये आगे का इंजन और बीच की एसी बोगी ये दोनों साथ रहेंगे, ठीक है, ठीक है। और इंजन से पहले एक जनरल बॉगी होता है और सबसे आखिरी में एक जनरल बॉगी होता है, तो ये सारे जनरल बॉगी रहेंगे, ठीक है। एंड ये सारे टू थ्री जो है S one S two S three ये सारे स्लीपर रहेंगे। तो ऐसे याद कर लेना, जो ये स्लीपर है ये स्लीपर है। बहुत ही इजी है, नंबर लिख लेना, ठीक है। नंबर लिखने के बाद इसमें कुछ भी नहीं करना, एसी जो होता है उसको मान लेना पाँच छः, ठीक है। तो इस तरीके से तुम बना लेना। और एक ट्रेन, क्योंकि मैं रेगुलर ट्रेन के सफ़र ही में हूँ तो मुझे ट्रेन से ही मैंने कर लिया अपने आप को याद। अब मुझे याद भी रहेगा ये कैसे, मैं, मैं सिर्फ एक नंबर डालूँगा और फिर यहाँ से निकाल लूँगा कि ज़ीरो वन जो है वो इंजन बॉगी है और फाइव सिक्स जो है वो एसी बॉगी, ये दोनों जो इम्पोर्टेंट है तो इन दोनों को आगे कर लेंगे। और फोर और नाइन, फोर और नाइन जनरल है और बाकी बीच के सारे S one S two sleeper हैं। तो सबसे पहले <clears throat> जो फर्स्ट क्लास की जो चीज़ें हैं, फर्स्ट क्लास की जो चीज़ें हैं उसको ज़ीरो वन फाइव सिक्स लिख लेंगे। जो फोर नाइन है वो सेकंड क्लास की चीज़ें, जनरल लोगों की चीज़ें हैं, एंड जो कॉमन लोगों की चीज़ें हैं वो फोर्थ हैं, तो इसको अलग लिख लेंगे। जब इसमें क्या होता है साइक्लिसिटी के अंदर में कि ज़ीरो का पावर अगर हम ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो आएगा, टू का पावर ज़ीरो रखेंगे तो टू आएगा, वन का पावर वन रखेंगे तो वन ही आएगा, टू का पावर टू रखेंगे तो फाइव का। तो ये इसमें क्या होता है, लास्ट में जो भी पावर आएगा उसका आंसर जो होगा वन होगा, ठीक है, मतलब एक फैक्टर होगा इसका, मतलब कि एक ही फैक्टर होगा। इसके अंदर टू फैक्टर होंगे और इसके अंदर फोर पॉसिबिलिटी बनेंगे। इसके अंदर एक पॉसिबिलिटी बनेंगे, जैसे ज़ीरो का पावर ज़ीरो आया, अभी समझ में आ जाएगा, तो ज़ीरो का पावर ज़ीरो होगा तो वन ही होगा, ज़ीरो होगा। अगर वन का पावर वन होगा तो वन होगा, फाइव का पावर अगर फाइव होगा तो फाइव ही होगा, और सिक्स का पावर सिक्स होगा तो सिक्स ही होगा। जब अगर हम टू में आ जाएंगे, टू का पावर अगर कुछ भी आता है, जैसे टू का पावर वन होता है तो यहाँ पे फोर आएगा, और टू का पावर टू आएगा तो सिक्सटीन आएगा, सिक्सटीन का मतलब लास्ट में सिक्स आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो है ये ऑड है कि इवन है, ये ऑड है और ये इवन है। जब इवन होगा तो सिक्स होगा और ऑड होगा तो फोर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा मैंने, जब इवन होगा तो सिक्स होगा और जब ऑड होगा तो फोर होगा, ठीक है। तो यहाँ से तुम पता लगा लेना। अब यहाँ पे नाइन में क्या होता है, जब नाइन ये क्या है, ऑड है, कि इवन है, ये ऑड है, ऑड होगा तो नाइन होगा और इवन होगा तो एट होगा, ठीक है। ऑड होगा तो नाइन होगा, इवन होगा तो वन होगा, सॉरी ये लास्ट में वन होगा। अभी समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लो। और यहाँ पे क्या है, फोर है ना, तो ये टू का पावर वन में टू, टू का पावर टू में फोर, फिर टू का पावर थ्री में एट एंड टू का पावर, ये चार डिफरेंट पॉसिबिलिटी बनती है अगर टू का पावर आता है लास्ट में, कि पता नहीं एंड प्रोडक्ट को क्या हो, इसका भी फाइंड आउट करने का तरीका होता है। तो ओवरऑल ये याद कर लो। अब आते हैं क्वेश्चन में। कोई भी क्वेश्चन में <clears throat> क्या होता है, कोई भी क्वेश्चन के अंदर कोई सा भी नंबर होता है, हम पूरे नंबर को कैसे पहचानेंगे कि एंड में क्या है। जैसे एंड में अगर मान लो ज़ीरो है, टू है, फोर, सिक्स, एट है, तो इसके अंदर क्या होता है कि आ, आ, ये इवन नंबर होता है। अगर मान लो कि एंड में इवन है और ऑड नंबर अगर ऑड है तो ठीक है। अब ये एक क्वेश्चन आ गया तुम्हारा कि ये क्वेश्चन का हमें लास्ट डिजिट बता दो, ठीक है, कि इसका लास्ट डिजिट क्या होगा। तो इसमें कुछ भी नहीं करना है, हमें फाइव का पावर लास्ट वाला एट लिखना है, फोर का पावर लास्ट वाला सेवन लिखना है, नाइन का पावर लास्ट वाला टू लिखना है और सिक्स का पावर लास्ट वाला टू लिखना है। अब हमें पता है कि फाइव का जो साइक्लिसिटी होता है, फाइव का कुछ भी पावर हो फाइव ही आता है, ठीक है, क्योंकि अगर हम फाइव का कितना भी पावर रख दें फाइव आएगा, ठीक है। अब आते हैं चार, चार, चार कहाँ पे आता है हमारा, ये देखो चार आ रहा है क्योंकि zero one one five seven पे नहीं आ रहा है, ठीक है। एंड सिक्स का जो पावर आएगा वो सिक्स ही आएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि चार का जो पावर है ये ऑड है कि इवन है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो चार आ रहा है वो चार आ रहा है, सेकंड फोर और नाइन आता है वो सेकंड बॉगी होता है जो जनरल बॉगी होता है, ठीक है, ये जनरल बॉगी होता है। तो इसमें हम टू ही ऑप्शन रखते हैं, एक ऑड पे और एक इवन पे ऑप्शन रखते हैं। अगर ऑड होगा, जैसे यहाँ पे है ये ऑड नंबर है, ठीक है, तो चार का पावर अगर हम वन रखेंगे तो ऑड का मतलब चार आएगा, और नाइन का जो इवन है तो नाइन का जो इवन होता है नौ नौ इक्यासी वन होता है, ठीक है, जो अभी बताया मैंने, जैसे इवन पावर नहीं समझ में आया, ये नाइन का पावर इवन है, ठीक है, तो इवन का मतलब ये इक्यासी, इक्यासी का लास्ट वाला हम यहाँ पे लिख देंगे, और ये फोर का पावर सेवन है तो ये ऑड है, तो जब ऑड रहेगा, ठीक है, तो जिसे हम ऑड ये वाला लेते हैं, ये, ये ऑड है तो चार ले लेंगे, ये लास्ट में चार आएगा तो चार का चार पावर लिख लें, ये सिक्सटीन आ गया आंसर इसका, ठीक है। अब आते हैं हमारा इसका चार डिजिट वाले का। ओ my God, थक गया मैं।
सो चा मैंने अभी जस्ट लिखा है, देखो अभी जस्ट लिखा है, इधर का सब बाकी है। फिर मैं सोचा हूँ कि पहले लिख लूँगा, अब दिन में पढ़ाऊँगा, इससे क्या होगा टाइम भी बचेगा और जल्दी भी हो जाएगा। अभी ये नंबर है, इसके ऊपर में ये नंबर वन टू नाइन लिखा हुआ है। तो अब इसका अगर हमें पूछेगा कि क्या होगा लास्ट डिजिट नंबर, तो हम कैसे निकालेंगे। देखो एट का पावर हम लास्ट में जो भी नंबर है ट्वेंटी एट लिख देंगे, ट्वेंटी नाइन लिख देंगे। ट्वेंटी नाइन की जो एट की साइक्लिसिटी होती है फोर, वो कैसे करेंगे, ये एट की साइक्लिसिटी जो होती है ये चार तरह का नंबर आ सकता है। एट जब होगा तो हम चार का जो पावर होगा इसको इससे डिवाइड कर देंगे, ठीक है। चार के पावर को डिवाइड किया तो डिवाइड करने के बाद हमें वन मिला, तो यहाँ पे जो एट का पावर होगा उस पर वन डाल के आंसर वन आठ आ जाएगा। नहीं समझ में आया कुछ नहीं। इसमें क्या करना है, देखो सात है, लास्ट में सेवेंटी फाइव है, यहाँ पे हमने लिख लिया। सात का जो साइक्लिसिटी होता है वो फोर होता है, तो फोर को फोर को पचहत्तर से डिवाइड करेंगे, सात को पचहत्तर से डिवाइड नहीं करेंगे, इसकी साइक्लिसिटी से हम डिवाइड करेंगे पचहत्तर को। जब से हम पचहत्तर को तीन आया, इस पावर को यहाँ हम चढ़ा देंगे और ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये है, बहुत ईजी होता है, याद रखने वाला कॉन्सेप्ट होता है। जैसे ये ये है, इसके अंदर हम एट का चौबीस, जब अगर लास्ट में, इसमें मैं ये समझाना, अगर लास्ट में रिमाइंडर ज़ीरो बचता है तो उसका जो पावर जो होता है वो फोर होता है। तो यहाँ पे एट का पावर फोर डाल लेंगे, एट का पावर फोर डालेंगे तो इसका याद करने, इसको पूरा निकालने की ज़रूरत नहीं। आठ अठाई चौंसठ, छः छोड़ दो, चार यहाँ पे रख दो, और चौंसठ और आठ से मल्टीप्लाई करना, आठ चौके बत्तीस, तीन छोड़ दो, दो यहाँ पे रख लो, और बत्तीस आठ करना सोलह, छः सोलह का छः यहाँ पे आंसर आ जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोर्ड मास का रूल लगता है, पहले मल्टीप्लाई करते हैं फिर ब्रैक ऐड करते हैं। तो सात का सात, सात दूनी चौदह, चौदह और नौ तेरह, ये आ गया आंसर, ठीक है। तीन का पावर इकतीस, ठीक है। तो यहाँ पे तुमने देख लिया कि इसका लास्ट डिजिट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तीन का पावर इकतीस, तो हमारा ये वो बॉगी में आ गया तीन, ठीक है, क्योंकि मेरा जो जनरल बॉग, जो मेरे स्पेशल बॉगी है ज़ीरो वन फाइव वन है और फोर नाइन है, इसका मतलब इन दोनों में नहीं है, तो ये चार होगा, चार से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तीन, चार, तीन का तीन पे तीन चढ़ा देंगे, तीन तरीके नौ सत्ताईस आ गया आंसर, ठीक है। फिर यहाँ से आते हैं, ये जो जैसे क्वेश्चन है सात चौरासी वन, इसका लास्ट ले लेंगे, लास्ट का टू डिजिट फोर से डिवाइड करेंगे ज़ीरो आएगा, चार चढ़ा देंगे सात पे और इसका आंसर आ जाएगा एक।
ज़्यादा हम दिमाग नहीं लगाएँगे। अब नंबर ऑफ़ फैक्टर्स के बारे में जानेंगे। नंबर ऑफ़ फैक्टर्स क्या होते हैं कि किसी भी, जैसे ये जो बारह है, ये कंप्लीट डिवाइड होगा, किस किस से होगा? वन से होगा, टू से होगा, थ्री से होगा, फोर, सिक्स एंड ट्वेल्व से हो जाएगा। ये इस तरह से कंप्लीट फैक्टर हो जाएगा, छः के फैक्टर होगा। इसमें से कुछ तो ये two, four, six, four, three, ये चार जो है इवन फैक्टर है और दो ऑड फैक्टर। ये क्वेश्चन पूछता है इसके अंदर कि किसी भी का इवन और ऑड फैक्टर निकालो। तो प्राइम फैक्टराइजेशंस करते हैं, जैसे बारह को हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो इसे प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो टू का पावर टू आएगा और थ्री का पावर वन आएगा। वन का पावर वन नहीं लेते, इसका जो टोटल फैक्टर का फॉर्मूला है, जो भी पावर है उसमें प्लस वन प्लस वन करके और आंसर आ जाता है टोटल फैक्टर का। ठीक है, एंड यहाँ से if p is equal to two, तो यहाँ से ऑड और यहाँ से इवन। अभी आएगा ना समझ में आएगा तो ये तुम समझ लेना, ठीक है। ये इसका अगर p का जो वैल्यू है टू है, तो if p is equal to two, तो जो पावर लेंगे ना ऑड के लिए तो b one plus b two b three लेंगे, ठीक है। और इवन में क्या लेंगे, ये ए, ए और प्लस बी प्लस सी, और ये भी पता लगा लूँगा मैं, बता दूँगा तुमको कि कैसे निकालना है, टेंशन ना लो इसका। तो फिर अब आते हैं एन का पावर टू के पावर थ्री, ये मैंने फैक्टर निकाल रखा है। टोटल फैक्टर के लिए हम क्या करेंगे, three plus two plus two one plus two, इस तरह से सेवेंटी टू आ जाएगा आंसर। अब ऑड निकालना है इसके अंदर, तो ऑड निकालने के लिए क्वाइट ऑब्वियस मैं क्या करूँगा, ऑड निकालने के लिए ये जो फैक्टर ये आगे का छोड़ दूँगा <clears throat> क्योंकि ऑड निकालना है, तो ये ऑड में दो, दो चार और एक ये ऑड आ जाएगा। और इवन निकालने के लिए हमको इसी ऑड में से, ठीक है ना, टोटल में से ऑड को माइनस कर दूँगा तो ये मेरा निकल जाएगा इवन। इवन फैक्टर कितना आएगा, इस नंबर का इवन फैक्टर जो होगा फिफ्टी फोर होगा, ऑड फैक्टर होगा सेवेंटी वन। तो इस तरह से याद कर, जैसे एक सौ बीस है तो इसका निकाल लिया, टोटल फैक्टर निकालने के लिए three plus one, one plus two, one plus two, इस तरह सिक्सटीन आ गया। सिक्सटीन जो देखो एक सौ बीस को इस तरह से हमको तोड़ देंगे, प्राइम फैक्टर हो जाएगा। सिक्सटीन आ गया, सिक्सटीन का जो ऑड फैक्टर होगा तो हमारा टू प्लस वन में क्या करते हैं कि ऑड को लेते हैं, two plus two is equal to four, even को इसमें से टोटल में से इसको माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा था एंड इसमें और भी है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, take care, bye bye, have a nice day.